हेलो फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे समष्टि अर्थशास्त्र की कुछ मूल धारणाएँ एवं अंतर। तो शुरू करते हैं वीडियो समष्टि अर्थशास्त्र की मूल धारणाओं के साथ। इसमें हम पढ़ेंगे अंतिम वस्तुएँ एवं मध्यवर्ती वस्तुएँ, उपभोग वस्तुएँ एवं पूंजीगत वस्तुएँ। तो पहली है अंतिम वस्तुएँ एवं मध्यवर्ती वस्तुएँ। तो पहला है अंतिम वस्तुएँ। ये वे वस्तुएँ हैं जो उत्पादन की सीमा रेखा पार कर चुकी होती हैं और अपने अंतिम प्रयोगकर्ताओं द्वारा प्रयोग के लिए तैयार हैं। मतलब ये फाइनल गुड्स हैं, अंतिम वस्तुएँ हैं जो उपभोग के लिए तैयार हैं। उपभोक्ता इन्हें उपभोग कर करके समाप्त करता है, इनका आगे प्रयोग नहीं किया जाता। हम इसे एक उदाहरण से समझ सकते हैं। मान लो किसान ने खेत में गेहूं की पैदावार की, उसने बीज खाद का प्रयोग करके गेहूं का उत्पादन किया है। वह अपनी गेहूं की फसल को मंडी तक बेचने के लिए लेकर गया। मंडियों से सेलर वाले ले गए और उससे मैदा सूजी आटा तैयार किया। आटे को बेकरी वाले ले गए और उसने उससे डबल रोटी तैयार की। डबल रोटी को उपभोक्ता अपने प्रयोग के लिए ले गया। उपभोक्ता ने उस डबल रोटी का उपभोग उपभोग कर लिया। अतः डबल रोटी अंतिम वस्तु हुई और उपभोक्ता अंतिम उपयोग करता हुआ। अब दूसरी आती है मध्यवर्ती वस्तुएं। ये वे वस्तुएं हैं जिनका अभी तक उत्पादन की सीमा रेखा को पार नहीं किया। इन वस्तुओं ने अभी तक उत्पादन की सीमा रेखा को पार नहीं किया। अभी इन वस्तुओं के मूल्य में मूल्य वृद्धि की जानी है तथा ये वस्तुएं अंतिम उपयोगकर्ता द्वारा उपभोग के लिए तैयार नहीं है। ये वस्तुएं किसी अन्य फर्म द्वारा खरीदी जाती हैं ताकि इनका कच्चे माल के रूप में प्रयोग किया जा सके। जैसे एक हम उदाहरण से स्पष्ट कर सकते हैं। आपके स्क्रीन पर उदाहरण दिया है। मान लो एक बढ़ई पाँच हजार रुपये की लकड़ी खरीदता है और इसे दस हजार रुपये मूल्य की कुर्सियों में बदलता है। तब कुर्सियां यानी अंतिम वस्तु के मूल्य में लकड़ी यानी मध्यवर्ती वस्तु का मूल्य भी शामिल होता है। अतः बढ़ई द्वारा खरीदी गई पाँच हजार रुपये की लकड़ी मध्यवर्ती वस्तु और दस हजार रुपये की कुर्सियों की अंतिम वस्तु कहलाएगी। हम इसे एक नोट देते हैं, नोट दे, दे, दिया है, मध्यवर्ती वस्तुओं के मूल्य को राष्ट्रीय आय में शामिल नहीं किया जाता। याद रखना, मध्यवर्ती वस्तुओं के मूल्य को राष्ट्रीय आय में शामिल नहीं किया जाता, केवल अंतिम वस्तुओं के मूल्य को ही राष्ट्रीय आय में शामिल किया जाता है। अब आता है अंतिम और मध्यवर्ती वस्तुओं के मुख्य अंतर। इनमें अंतर क्या क्या है? हमने एक तरफ मध्यवर्ती वस्तुएं और दूसरी तरफ अंतिम वस्तुएं ली हैं। तो मध्यवर्ती वस्तुओं में पहला लेखा वर्ष के दौरान इन वस्तुओं का उपयोग अन्य वस्तुओं के उत्पादन के लिए कच्चे माल के रूप में किया जाता है। जबकि अंतिम वस्तुएँ लेखा वर्ष के दौरान इन वस्तुओं का उपयोग अन्य वस्तुओं के उत्पादन के लिए कच्चे माल के रूप में नहीं किया जाता। दूसरा आता है, लेखा वर्ष में फर्मों द्वारा लाभ प्राप्त करने के लिए इन वस्तुओं की पुनः बिक्री की जाती है। लेखा वर्ष में फर्मों द्वारा लाभ प्राप्त करने, लाभ प्राप्त करने के लिए इन वस्तुओं की पुनः बिक्री की जाती है। दूसरा, अंतिम वस्तुओं में लेखा वर्ष में फर्मों द्वारा लाभ कमाने हेतु इन वस्तुओं की पुनः बिक्री नहीं की जाती। तीसरा, ये वस्तुएँ, मध्यवर्ती वस्तुएँ उत्पादन सीमा रेखा के अंदर रहती हैं तथा अंतिम उपयोग उप, अंतिम प्रयोगकर्ता द्वारा उपयोग के लिए तैयार नहीं होती। जबकि अंतिम वस्तुएँ उत्पादन रेखा की सीमा के बाहर होती हैं, इनका अंतिम प्रयोगकर्ता द्वारा उपयोग कर लिया जाता है, उपयोग के लिए तैयार होती है। चौथा, इन वस्तुओं में अभी मूल्य वृद्धि की जानी है, मतलब मध्यवर्ती वस्तुओं में मूल्य वृद्धि की जानी है, जबकि अंतिम अंतिम वस्तुओं में कोई मूल्य वृद्धि नहीं की जानी। पांचवा पॉइंट आता है, इन वस्तुओं को राष्ट्रीय आय के अनुमान में शामिल नहीं किया जाता। मध्यवर्ती वस्तुओं को राष्ट्रीय आय के अनुमान में शामिल नहीं करते, जबकि अंतिम वस्तुओं को राष्ट्रीय आय के अनुमान में शामिल किया जाता है। अब आता है उपभोक्ता वस्तुएँ एवं पूंजीगत वस्तुएँ। उपभोक्ता वस्तुएँ या उपभोग वस्तुएँ, ये वे वस्तुएँ हैं जो मानवीय आवश्यकताओं को प्रत्यक्ष रूप से संतुष्ट करती हैं। इनका प्रयोग अन्य वस्तुओं के उत्पादन के लिए किया जाता है, जैसे दूध, आइसक्रीम आदि। उपभोक्ता वस्तुएँ अंतिम उपभोग के लिए होती हैं। अंतिम वस्तुओं के रूप में उपभोग उपभोग वस्तुओं का उपयोग मानवीय आवश्यकताओं को संतुष्ट करने के लिए किया जाता है। इनका उपयोग अन्य वस्तुओं व सेवाओं के लिए नहीं किया जाता। उपभोग वस्तुओं का वर्गीकरण, ये चार प्रकार की होती हैं। टिकाऊ उपभोक्ता वस्तुएँ, अर्ध टिकाऊ उपभोक्ता वस्तुएँ, गैर टिकाऊ उपभोक्ता वस्तुएँ और सेवाएँ। तो टिकाऊ उपभोक्ता वस्तुएँ ये वे वस्तुएँ हैं जिनका उपयोग कई वर्षों तक किया जा सकता है तथा इनका सापेक्ष मूल्य भी अधिक होता है, जैसे टीवी, कपड़े धोने की मशीन आदि। दूसरा आता है अर्ध टिकाऊ उपभोक्ता वस्तुएँ। ये वे वस्तुएँ हैं जिनका उपयोग एक वर्ष या कुछ अधिक समय के लिए किया जाता है। इनका सापेक्ष मूल्य भी अधिक नहीं होता है, जैसे फर्नीचर, क्रॉकरी क्रॉकरी आदि। गैर टिकाऊ उपभोक्ता वस्तुएँ, ये वे वस्तुएँ हैं जिनका केवल एक बार ही उपयोग किया जा सकता है, जैसे डबरोटी, दूध आदि। सेवाएँ, ये वे गैर भौतिक वस्तुएँ हैं जो मानवीय आवश्यकताओं को प्रत्यक्ष रूप से संतुष्ट करती हैं, जैसे वकील, डॉक्टर, घरेलू नौकर आदि की सेवाएँ।
अब आता है पूंजीगत वस्तुएँ। तो पूंजीगत वस्तुएँ अंतिम वस्तुओं के रूप में पूंजीगत वस्तुएँ उत्पादकों की स्थिर परिसंपत्तियाँ होती हैं। इन वस्तुओं का कई वर्षों तक प्रयोग किया जा सकता है, जैसे प्लांट, मशीनरी आदि। अब हम पढ़ते हैं क्या सभी मशीनें, अब पढ़ेंगे क्या सभी मशीनें पूंजीगत वस्तुएँ नहीं होती? बिल्कुल ठीक कि सभी पूंजी वस्तुएँ पूंजीगत वस्तुएँ नहीं होती। मान लो एक सिलाई मशीन दर्जी की दुकान पर पड़ी है तो वह पूंजीगत वस्तु है, परंतु यदि वह किसी के घर में पड़ी है तो वह मशीन पूंजीगत वस्तु नहीं है। आता है सभी पूंजीगत वस्तुएँ उत्पादक वस्तुएँ होती हैं, किंतु सभी उत्पादक वस्तुएँ पूंजीगत वस्तुएँ नहीं होती। उत्पादक वस्तुएँ उन वस्तुओं को कहते हैं जिनका उपयोग उत्पादन की प्रक्रिया में किया जाता है। इन वस्तुओं में उत्पादकों द्वारा कच्चे माल के रूप में उपयोग की जाने वाली वस्तुएँ जैसे फर्नीचर बनाने के लिए लकड़ी का प्रयोग तथा वे वस्तुएँ जिनका उत्पादक स्थिर संपत्ति के रूप में प्रयोग करते हैं, जैसे प्लांट, मशीनरी आदि। उत्पादकों की स्थिर परिसंपत्तियों से भिन्न कच्चे माल के रूप में प्रयोग की गई वस्तुएँ टिकाऊ उपभोग वस्तुएँ नहीं है। ये एकल उपयोग उत्पादक वस्तुएँ होती हैं जिनका उत्पादन की प्रक्रिया में बार बार प्रयोग नहीं किया जाता, परंतु इनके विपरीत स्थिर परिसंपत्तियों का उत्पादन की प्रक्रिया में बार बार प्रयोग किया जाता है। ये टिकाऊ उपयोग उत्पादक वस्तुएँ हैं। अतः स्पष्ट है कि सभी पूंजीगत वस्तुएँ उत्पादक वस्तुएँ होती हैं, परंतु सभी उत्पादक वस्तुएँ पूंजीगत वस्तुएँ नहीं होती। धन्यवाद।